भारतीय रेलवे देश में बड़ी तेजी के साथ vande bharat express train की शुरुआत कर रही है। पहले की तुलना में अब एक बार में दो vande bharat express ट्रेनों को एक साथ रेलवे ट्रैक पर उतारा जा रहा है। यह ट्रेन देश में हाई स्पीड ट्रेन के रूप में अपनी पहचान बना चुकी है। भारतीय रेलवे से यात्रा करने वालों को यह ट्रेन खूब पसंद आ रही है। इस ट्रेन में कई रूट्स पर अच्छी बुकिंग चल रही है। अभी हाल ही में मुंबई से शिरडी और सोलापुर के लिए शुरू की गई vande bharat express train में यात्रियों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से पुणे होते हुए सोलापुर जाने वाली vande bharat express में पूरे सप्ताह में बारह हज़ार सत्ताईस यात्रियों ने सफ़र किया है। यह आंकड़े 10 से 18 फरवरी 2023 के बीच का है। वहीं दूसरी ओर मुंबई से शिरडी जाने वाली vande bharat express train में 70 फीसदी से ज़्यादा यात्रियों ने सफ़र किया है, जबकि अन्य ट्रेनों की तुलना में ज़्यादा किराया होने के बावजूद यात्रियों ने इस ट्रेन में सफ़र करना पहली पसंद रखा है। मुंबई से solapur Vande Bharat express train हफ्ते में छः दिन चल रही है। यह ट्रेन छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से शाम चार बजकर पाँच मिनट पर रवाना हो जाती है। ठीक उसी दिन दादर कल्याण, पुणे और कुर्डुवाडी के रास्ते रात दस बजकर चालीस मिनट पर सोलापुर पहुंचती है। मुंबई से सोलापुर के लिए चेयर कार का टिकट तेरह सौ रुपये का है, जबकि एग्जीक्यूटिव चेयर कार का टिकट तेईस सौ पैंसठ रुपये का है। हालांकि इस टिकट के किराए में खाना पीना भी शामिल है। 10 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुंबई में इन दोनों ट्रेनों को एक साथ हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था। यह दोनों ही vande bharat express मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से अपना सफ़र शुरू करती हैं। ट्रेन में यात्रियों को मिलने वाली लग्जरी सुविधाओं को लेकर यात्री काफ़ी खुश हैं। मुंबई में तो vande bharat express train का जलवा है, पर नागपुर बिलासपुर vande bharat express train की हालत काफ़ी ख़राब है। नागपुर बिलासपुर vande bharat express पर फिर पथराव हुआ है। एक कोच का शीशा पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो गया है। ट्रेन के बिलासपुर रेलवे स्टेशन पहुंचने के बाद मामले की जांच की गई। इसमें आरपीएफ को पता चला कि घटना नागपुर रेलवे मंडल के रेवराल स्टेशन से ट्रेन छूटने के बाद हुई थी। घटना में किसी यात्रियों को कोई चोट नहीं लगी है। मध्य भारत की पहली vande bharat express train बिलासपुर से नागपुर तक शुरू की गई है। शुरुआत से ही vande bharat express train में पत्थरबाजी की घटना हो रही है। मंगलवार को सुबह vande bharat express बिलासपुर से नागपुर पहुंची और दोपहर नागपुर से वापसी के लिए निकली, तभी भंडारा रेलवे स्टेशन के पास किसी शरारती तत्व ने vande bharat express train पर पत्थर मारा। इस पत्थरबाजी में ट्रेन के कोच सी सेवन का कांच टूट गया। पत्थरबाजी की घटना की जानकारी ट्रेन स्टाफ ने आरपीएफ को दी। आरपीएफ तत्काल मौके पर पहुंची। तब तक पत्थरबाजी करने वाले शरारती तत्व मौके से फरार हो गए। आरपीएफ ने आसपास के लोगों से जानकारी ली, लेकिन आरोपी की जानकारी आरपीएफ को नहीं हो पाई। तब टीम लोगों को समझाइश देकर वापस लौट गई। लगातार हो रही पत्थरबाजी को रोक पाने में रेल प्रशासन नाकाम साबित हो रहा है और इधर यात्रियों के लिए भी पत्थरबाजी खतरा बना हुआ है। vande bharat train भारतीय रेलवे में नए युग की तकनीक को दर्शाती है। यह भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन है।
और इस ट्रेन पर इस तरीके से लगातार पत्थरबाजी होना काफ़ी निराशाजनक बात है। vande bharat express train में सुरक्षा के इंतजाम तो किए गए हैं, लेकिन सारे इंतजाम ट्रेन के अंदर हैं और ट्रेन के बाहर सुरक्षा के नाम पर कुछ भी नहीं है। यही वजह है कि हर बार पत्थरबाजी करने वाले आरोपी बच निकलते हैं और आरपीएफ हाथ मलती ही रह जाती है।